Hello students, good morning. तो आज के वीडियो में हम देखेंगे डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल्स के बारे में। ये जो हमारा नाइन्थ क्लास का सेकंड चैप्टर है पॉलिनोमियल्स, मैं सिर्फ उसी से रिलेटेड चीज़ें डिस्कस कर रहा हूँ। उससे ना कुछ कम मिलेगा आपको यहाँ पे, ना उससे कुछ ज़्यादा मिलेगा। जो सिर्फ आपकी बुक के अंदर है उसी लेवल की चीज़ें डिस्कस कर रहा हूँ। ओके, तो हम मैंने बोला था तीन चीज़ें हमें डिस्कस करनी है मेन इक्वेशन को समझने के लिए। वेरिएबल्स, इसको हमने पढ़ लिया, इसमें हमें पता किया था कि variables in polynomial in one variables, two variable, three variable होता है। ठीक है, उसके मैंने कुछ एग्जाम्पल बताए थे आपको। नाइन्थ क्लास के अंदर हमें only polynomials in one variables को डिस्कस करना है, जैसे एग्जाम्पल्स भी दिए थे मैंने आपको कुछ। क्लियर। सेकंड बोला था मैंने टर्म्स के बारे में, तो इसके ऊपर भी हमारी एक वीडियो आ चुकी है, उस पर मैं डिस्कस कर चुका हूँ। आठ दस मिनट की वीडियो आप देख सकते हो जाके, प्लेलिस्ट में मिल जाएगी आपको। इस या फिर इसकी जो नीचे लिंक है उसमें लिंक भी दे रखा है मैंने इन वीडियोज़ का। जो टर्म्स है, टर्म्स के थ्रू आप क्या डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। अगर आपसे पूछा जाता है कि कोई इक्वेशन मोनोनोमियल्स है, बाइनोमियल्स है या ट्राइनोमियल्स है, तो आप उसमें क्या चेक करोगे? उसमें आपको टर्म्स चेक करनी होती है। मैंने भी बताया था ना कि अगर एक टर्म है तो मोनोनोमियल्स है, दो टर्म है तो बाइनोमियल्स है, तीन टर्म है तो पॉलिनोमियल है, सॉरी ट्राइनोमियल है। ओके, सेम इसी प्रकार से अब डिग्री दे रखी होगी तो डिग्री के हिसाब से हम इक्वेशन को किस तरीके से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। अब हम डिग्री देखने की कोशिश करते हैं कि डिग्री क्या होती है। डिग्री होती है कोई भी जो पॉलिनोमियल इक्वेशन दे रखी है हमारे पास, उसमें जो उसकी टर्म है उस टर्म की हाईएस्ट, जो उस टर्म का अंदर वेरिएबल दे रखा है ना, उस वेरिएबल की हाईएस्ट पावर क्या है। जैसे कि एक एग्जांपल लेने की एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। एक इक्वेशन दे रखी है p x is equal to three x की power seven minus four x की power six plus x plus nine. अब इसके अंदर कितनी टर्म्स है? फोर टर्म है, तो टर्म्स तो मैं डिस्कस कर चुका हूँ, टर्म्स को भी यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। अब देखो इसमें मान लो इसकी ये टर्म है, अब आपने डिग्री हाईएस्ट पावर देखनी है, हाईएस्ट पावर इसके अंदर है, तो यहाँ पे x की हाईएस्ट पावर कितनी है? सेवन। x की हाईएस्ट पावर कितनी है? सेवन। तो इस क्वेश्चन के अंदर डिग्री क्या हो जाएगी? डिग्री ऑफ this polynomial कितनी हो जाएगी? सेवन। तो इस पॉलिनोमियल क्वेश्चन की डिग्री कितनी है? सेवन। डिग्री के अंदर मतलब आपने क्या चेक करना है कि उस इक्वेशन में हाईएस्ट पावर जो वेरिएबल है उस वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी है। यहाँ पे वेरिएबल कौन है? एक्स, और एक्स की हाईएस्ट पावर कितनी थी? सेवन। तो इसमें डिग्री ऑफ वेरिएबल क्या हो जाएगा? सॉरी, डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल क्या हो जाएगा? सेवन। ओके, एक और एग्जाम्पल देखते हैं लेके।
एग्जाम्पल दे रखा फाइव वाई की power six minus four y square minus six. तो इसमें डिग्री ऑफ polynomial कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ हो जाएगा डिग्री ऑफ polynomial सिक्स, क्योंकि हाईएस्ट पावर कितनी है y की हाईएस्ट पावर कितनी है सिक्स, जो हमारे पास वेरिएबल दे रखा है इस इक्वेशन में वेरिएबल कौन है y, तो y की हाईएस्ट पावर कितनी है सिक्स, तो इसमें डिग्री ऑफ polynomial कितना हो जाएगा सिक्स। ओके, अब आपको डिग्री अगर एक बार पहचानना आ गया कि डिग्री कितनी है उस इक्वेशन के अंदर, देखो यहाँ पे सिर्फ मैं वन वेरिएबल की बात कर रहा हूँ, जब हम टू वेरिएबल करेंगे तो वहाँ पे डिग्री का मतलब डिफरेंट हो जाएगा, हम अलग तरीके से चेक करेंगे कैसे डिग्री कितनी है इसकी। लेकिन सिर्फ जो सिंगल वेरिएबल इक्वेशन दे रखी है मैं सिर्फ उनकी बात कर रहा हूँ। तो सिर्फ आप अगर सोच रहे हो कि मैंने पूरा कंप्लीट नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं अगर कोई ऐसे स्टूडेंट है जो देख रहे हैं उस तरीके से, यहाँ सिर्फ मैं जो नाइन्थ क्लास की बुक में आपको दे रखा है मैं सिर्फ बेटा उतना डिस्कस कर रहा हूँ। इसके अलावा जो चीज़ें हैं एक्स्ट्रा जो टू वेरिएबल थ्री वेरिएबल्स के अंदर डिग्री कैसे होती है वो हम नेक्स्ट क्लासेस के अंदर डिस्कस करेंगे। यहाँ सिर्फ आपको वन वेरिएबल के अंदर ही देखने को मिलेगा। तो हम सिर्फ क्योंकि हमारी इस बुक के अंदर नाइन्थ क्लास में सिर्फ वन वेरिएबल के बारे में ही डिस्कस किया हुआ है और मैं as a ninth standard student को ही लेके पढ़ा रहा हूँ, मतलब ये करके पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ चैप्टर वीडियो बना रहा हूँ, तो यहाँ सिर्फ आपको वन वेरिएबल्स के बारे में मिलेगा। तो समझ गए आप डिग्री ऑफ polynomials क्या होता है इन वन वेरिएबल्स के अंदर, ठीक है। अब इसके ऊपर आप इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट किस तरीके से करेंगे, जैसे हमारे पास दे रखा है, अच्छा एक चीज़ और, डिग्री ऑफ नॉन जीरो जो कांस्टेंट नंबर होता है, मान लो एक नंबर दे दिया सिक्स, अब हमारे से पूछ लेते हैं इसकी डिग्री कितनी है, तो डिग्री इसमें कुछ नहीं है, मान लो कांस्टेंट नंबर दे दिया तो इसमें मान लो एक्स की पावर जीरो, पीछे मैंने एक्स की पावर जीरो लगा दिया, ठीक है ना, क्योंकि एक्स की पावर जीरो का मतलब क्या होता है वन होता है, तो सिक्स इंटू वन था, यहाँ पीछे कुछ था नहीं, तो इसमें मैंने क्या लगा दिया सिक्स की, तो इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी जीरो। तो एक कॉन्स्टेंट नंबर होता है उसकी डिग्री कितनी होती है जीरो। अब देखते हैं कि कोई इक्वेशन है उसके अंदर ओनली अगर एक इक्वेशन दे रखी है p x is equal to four x plus five, इस इक्वेशन में डिग्री कितनी है हमारे पास, तो वेरिएबल कितना है एक्स और एक्स की हाईएस्ट पावर कितनी है, कुछ नहीं गिवन है, इसका मतलब यहाँ पे क्या है वन, तो एक्स की हाईएस्ट पावर कितनी है वन, तो डिग्री कितनी हो जाएगी यहाँ पे वन। और जिस इक्वेशन की जो डिग्री है वो वन है तो उसको हम क्या बोलते हैं linear polynomial, उसको क्या बोलते हैं linear polynomials. अच्छा देखो आपके ना, मैं अगर सही बताऊं आपको तो कम से कम सेवेंटी से एट्टी परसेंट स्टूडेंट ऐसे मिलते हैं, किसी को आप ये पूछ के देख लेना लीनियर, जिन्होंने जो नाइन्थ क्लास पास कर चुके हैं उनको ये पूछ के देखना linear polynomial से लीनियर इक्वेशन क्या होती है। वो अगर सही मायने में पूछो मेरे से तो उनकी डेफिनेशन नहीं पता होता बच्चों को इनकी, क्योंकि कोई इन चीज़ों को पढ़ता ही नहीं है, सिर्फ क्वेश्चंस के ऊपर फोकस होता है कि क्वेश्चन क्या करना है, क्वेश्चन कैसे करना है, बस एक्सरसाइज स्टार्ट की, क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन करना स्टार्ट कर दिया, इन चीज़ों के बारे में एक्चुअल में पता ही नहीं होता है, फिर आगे चल के फ्यूचर में दिक्कत आती है, ठीक है।
तो लीनियर इक्वेशंस linear polynomials क्या होती हैं? जिसके अंदर डिग्री वन होती है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ ले कि इनमें से कौन सा linear polynomial है तो जिसके अंदर डिग्री वन दे रखी हो उसको क्या बोलते हैं? linear polynomials बोलते हैं। ओके, अब जिसमें डिग्री दो डिग्री दे रखा हो उसको क्या बोलेंगे? अब यहाँ तो डिग्री वन की बात होगी, कुछ और एग्जांपल में वन डिग्री के दिखा देता हूँ आपको। जैसे टू वाई है, इसके अंदर कितने हैं, डिग्री कितनी है, वन है, इसलिए ये क्या है, linear polynomials है। T plus under root two, एक और अनदर इक्वेशन दे रखी है। ओके, इसमें डिग्री कितनी है, टी की पावर वन है। देखो डिग्री किसकी चेक करनी है, वेरिएबल की चेक करनी है। तो यहाँ वेरिएबल कौन है, टी है, टी की पावर कितनी है, वन। ओके, तो इसलिए क्या हो जाएगी एक लीनियर linear polynomials. ठीक है, तो बात वन डिग्री की कंप्लीट। वन डिग्री आप देखते हैं टू डिग्री, जिस पॉलिनोमियल्स के अंदर अगर दो डिग्री दे रखी है, एग्जाम्पल लेते हैं p x is equal to two x square plus five. अब देखो यहाँ पे वेरिएबल कितना है, वेरिएबल कौन है, एक्स, और उसकी डिग्री हाईएस्ट पावर कितनी है, टू, तो यहाँ पे डिग्री कितना हो जाएगा, टू। इस क्वेश्चन में डिग्री कितनी है, टू, तो इसको क्या बोलेंगे हम, quadratic polynomials, जिसके अंदर polynomial of degree is two, जिसके अंदर उसकी डिग्री दो होती है, टू डिग्री होती है, उसको बोलते हैं quadratic polynomial. Q U D A Q U D R A T I C, quadratic polynomial, उसको क्या बोलते हैं, quadratic polynomial. तो quadratic polynomials वो होती हैं जिसके अंदर वेरिएबल्स जो उसकी डिग्री होती है उस इक्वेशन की वो टू होती है, उसको क्या बोलते हैं, quadratic polynomials बोलते हैं। और एग्जांपल देख लेते हैं, five x square plus three x plus pi. तो एक इक्वेशन ये दे रखी है, देखो इसमें आपको टर्म्स नहीं देखनी है, टर्म कितनी है, ओनली डिग्री के ऊपर आपका फोकस होना चाहिए। जहाँ डिग्री टू है वो क्या है आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, quadratic polynomial है। ओके, और जैसे x square plus two upon five x है, इसके अंदर डिग्री कितनी है, टू है, तो डिग्री टू है तो ये क्या हो जाएगी, एक quadratic polynomial हो जाएगी। ओके, और कोई एग्जांपल जैसे four y plus five y square, इसके अंदर हाईएस्ट डिग्री कितनी है, वेरिएबल क्या है वाई और डिग्री क्या है टू है, तो अगर डिग्री टू है तो इसके ये क्या हो जाएगी, quadratic polynomials. तो जिसकी वन डिग्री होती है उसको बोलते हैं linear polynomials, जिसकी दो डिग्री होती है उसको बोलते हैं quadratic polynomials. तो क्लियर है इतना। अब देखते हैं तीन डिग्री वाले को भी, उसको क्या बोलते हैं।
इक्वेशन ले लेते हैं एक, P x is equal to किसके, क्या दे रखी है इक्वेशन हमारे पास, four two x cube plus one, two x cube plus one. तो अब देखो यहाँ पे वेरिएबल क्या है, एक्स, हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री, तो डिग्री कितनी हो जाएगी इसकी, डिग्री कितनी हो गई भाई, थ्री, डिग्री कितनी है, थ्री। अगर किसी भी इक्वेशन की डिग्री थ्री है तो उसको क्या बोलते हैं, cubic polynomial. क्या बोलेंगे, cubic polynomial. ओके, तो cubic polynomial समझ गए क्या होती है, जिसके अंदर डिग्री तीन, जिसकी डिग्री थ्री होती है उसको क्या बोलते हैं, cubic polynomials. और एग्जांपल देखते हैं, फोर एक्स क्यूब, ये एक मान लो इक्वेशन है ओनली फोर एक्स क्यूब, इसमें कोई और टर्म्स नहीं है इसके अलावा, तो ये क्या है एक, इसमें आपको टर्म्स से कोई लेना देना नहीं है। इसकी डिग्री देखो कितनी है, डिग्री कितनी है, थ्री, हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री, इसलिए डिग्री कितनी होगी, थ्री। ये क्या है, cubic polynomial है। Okay, five x, five x cube plus x square, इसमें देखो हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री। अब टू पे फोकस नहीं करना है, टू से ज़्यादा यहाँ पे और थ्री गिवन है, तो हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री, तो डिग्री कितनी हो जाएगी, थ्री। अगर डिग्री थ्री है तो ये क्या हो जाएगी, एक cubic polynomials. क्लियर। तो अब आप linear variables, linear polynomials, quadratic polynomials और cubic polynomials में डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो I hope समझ गए होंगे आप यहाँ तक। तो ओके, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो इससे नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे आ, कुछ इसके और डिफरेंट टर्म्स जो भी हैं, जीरो पॉलिनोमियल्स बचा हुआ है एक अभी, और भी इसके अलावा जो कुछ बचा हुआ है उसको देखेंगे क्या क्या बचा हुआ है। तो चलो ओके फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।